हाव रुफिक्स सैमसंग स्टार ठ्रीडोस सेलूलर नेट्रोक नॉट एवलेवल प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का थिकिराज यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है सेलूलर नेट्रोक उफिक्स कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों सेलूलर नेट्रोक यानि आपका मोबाईल नेट्रोक ठेक है अगर यहाँ पे एवलेवल नहीं है आपको नेट्रोक नहीं मिल पा रहे तो कैसे आपको फिक्स करना होगा आज के इस वीडियो पर मैं आपको कॉम्पलीट सोलिश बताने वाला हूँ जिसके ट्रू आप अपने सेरूलर नेट्रोप नॉट एवलेवल प्रॉब्लिम को डेफिनेटली फिक्स कर पाओगे ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल प्रॉब्लिम को शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर करना क्या है अगर आपका सेलूलर नेट्रोप एवलेवल नहीं है तो आप दोस्तों अपने सिम कार्ट को जेक कर दीजिए यानिकी सिम कार्ट को मोबाइल से बाहर पर निकालना है मोबाइल को हमर देना है इंसर्ट करना है ठीद के और चेक करके देखें आपका प्रॉब्लिम इसी अलव यह नहीं हुआ है ठीक है अगर सॉल्फ हो जाते है प्रॉब्लेम ठीक है अगर आपको अभी भी प्रॉब्लेम आ रहा है तो कनेक्शन्स पे जाए मुबाइल नेट्रोक्स को उपेन करें और दोस्तों नेट्रोक मोड को स्वीच करके देखें ठीक है 4G, 3G, 2G के बीच में या फिर आप नेट्रोक ऑपरेटर में जाके नेट्रोक को मैनुएली या फिर आटोमेटिकली इस बटन को अन ओफ करके यूज़ कर सकते हैं अगर नेट्रोक है तो createdili auषी सिंखिद्ष आपको ध्यान पे राकना है और यहाँ पर आपका नेट्रोक सेटिंग एक बार रिसेट करना है असके लिए जेनरल मेनेचमेंट पर जाएं रिसेट पर क्लिक किजिए और रिसेट नेटोक सेटिंग पर जाके reset setting पर डबाके mobile password भर देना है और network setting को reset करना है ठीक है तो इस तरहीं से दोस्तों आपका cellular network not available problem fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरहीं से आपको fix करना है by any chance अगर आपको अभी भी problem आते हैं तो wifi के मदद से software को update करके देखें अगर mobile के related कोई भी problem है तो वह software update करने के बाद fix हो जाएगा अगर आपके सीम पर ही problem है तो आप customer care को contact करके बात कर सकते हैं आपके सीम से नहीं कर पा रहा है दूसरे सीम से कर दीजिए क्योंकि दोस्तों कई बर क्या होते हैं सीम deactivate हो जाते हैं ठीक है कई बार सीम deactivate हो जाते हैं उसके वज़े से cellular network नहीं आ पाते हैं तो आप अगर एटल सीम यूज़ कर रहा है 198121 कॉल कर सकते हैं अगर जीओ है 1977 अगर दूसरा कोई है तो आप 198 पर कर सकते हैं या फिर आप Google पर जाकी वी चेक लाइक प्रॉल्म कर सकते हैं और ये दोस्तों है एक चीज़ ध्यान रहे आपके एयर्टल सीम पे प्रॉल्म आ रहा है तो एक्र सीम दुसरे वाले लेकिए ही आपको कॉल करना है जी ओ सीम पे पर वे तो दुसरों का जीओ सीम ठीक है घर था यहाँ पे जितने भी solution था मैंने यहाँ पे आपको दे दिया है simply आप उसको follow कर सकते solve कर सकते अपना problem अमेद करते वीडियो आपको यह पसने होगा thanks to watching